तो हेलो दोस्तों, जय हिंद। आज की इस वीडियो में द प्लेटफॉर्म बुक का जो bpsc tre 3.0 के लिए मार्केट में जो बुक लॉन्च किया गया है उसका जो है चौथा मॉडल practice set देखने वाले हैं। इससे पहले हमने तीन मॉडल practice set करा दिया है। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस चौथे मॉडल practice set में जितने भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को बारीकी से अध्ययन करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो चौथे मॉडल practice set में आपको 30 प्रश्न जो है भाषा को दिया हुआ है और 16 प्रश्न जो है मैथ का दिया हुआ है। मैं मैथ का जल्द ही वीडियो लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर जो है 46 नंबर से जीके जीएस के प्रश्न जो है यहाँ से शुरू हो रहे हैं। तो उन्हीं सभी प्रश्नों को आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो 46 नंबर यहाँ पर प्रश्न कहा गया है कि निम्नलिखित में किस युद्ध में मुख्य विरोधी का सही उल्लेख नहीं किया गया। तो देखिए पहला यहाँ पर ऑप्शन है पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में लड़ा गया था और ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया, जिसमें बाबर जो है विजय हुआ। यहाँ पर ऑप्शन बी की बात किया जाए तो बोला है कि पानीपत का द्वितीय युद्ध टीपू सुल्तान और मराठा। तो ये जो है इसमें जो है जो विरोधी दिया है ये गलत है। पानीपत का युद्ध जो द्वितीय युद्ध हुआ था 1556 ईस्वी में, और इसमें जो है ये जो युद्ध हुआ था वो अकबर, अकबर और यहाँ पर हेमू के बीच में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, अकबर और हेमू के बीच में। यहाँ पर टीपू सुल्तान और मराठा नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। ऑप्शन सी देखिए बोला है कि हल्दी घाटी का युद्ध महाराणा प्रताप और अकबर, ये जो है सही है। यहाँ पर ऑप्शन बी जो है गलत है, इसलिए ऑप्शन बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के आर्थिक इतिहास पर पहली प्रसिद्ध पुस्तक का लेखक कौन था। तो देखिए भारत के जो आर्थिक इतिहास पर पहली प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक जो थे वह थे रमेश चंद्र दत्त, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सीमांत गांधी के नाम से जो है इस ऑप्शन में अबुल अब्दुल गफूर खान, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिपिटक शास्त्रों के सिद्धांत, यानी कि यहाँ पर कैन ऑफ स्क्रिप्चर्स के लिए एक शब्द है। तो देखिए त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला है कि राजस्थान के माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर किसके लिए समर्पित है। तो देखिए राजस्थान में जो माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर है ये जो है जैन तीर्थंकरों से संबंधित है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि झांसी के पास देवगढ़ का मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वा मंदिर में बना बनी मूर्ति किस काल के महत्वपूर्ण अवशेष हैं। तो देखिए यहाँ पर जो गुप्त काल है, गुप्त काल में जो है झांसी के पास देवगढ़ का जो मंदिर है और इलाहाबाद के गढ़वा मंदिर, यहाँ पर जो मूर्तियाँ बनाई गई वह गुप्त काल में ही बनाई गई, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित युग्म पर विचार कीजिए। तो चलिए ऑप्शन ए देख लेते हैं। ये जो है राधाकांत देव। तो राधाकांत देव जो है ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष थे, ये जो है बात बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए बोला गया है कि गुजुल लक्ष्मी नरसू चेट्टी मद्रास महाजन सभा के संस्थापक, ये जो है गलत है। मद्रास महाजन सभा के जो संस्थापक थे वह थे यहाँ पर जी सुब्रमण्यम, याद कर लीजिएगा जी सुब्रमण्यम, और एक यहाँ पर और भी थे बी राघवचारी, ठीक है, बी यहाँ पर राघवचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे, तो एक ऑप्शन और तीन ऑप्शन ये जो है सही है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आज़ाद दस्ता बिहार में किस आंदोलन के दौरान सक्रिय रहा? तो देखिए आज़ाद दस्ता जो है ये बिहार में जो भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था 1942 में, उसी के दौरान जो है ये सक्रिय रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो देखिए इसमें जो है आपका कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है इसकी जो है तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि इनमें से किसने अप्रैल 1930 में वेदारण्यम सत्याग्रह का आयोजन किया? तो देखिए 1930 में वेदारण्यम सत्याग्रह का जो आयोजन किया गया वह किया गया सी राजगोपालचारी के द्वारा। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की? तो देखिए फ्रेंड्स बिहार में जो किसानों की अगुवाई किए थे असहयोग आंदोलन के दौरान वह थे स्वामी विद्यानंद। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि मौर्य काल में टैक्स को छुपाने के लिए इनमें से क्या दंड दिया जाता था? तो देखिए मौर्य काल के समय जो टैक्स को छुपाता था उसको जो है मृत्यु दंड दिया जाता था। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग कब शुरू हुआ? तो देखिए फ्रेंड्स भारतीय उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग जो है वैदिक युग से शुरू हुआ था। कब से? वैदिक युग से। और ये जो है आपका लगभग 950 ईसा पूर्व में जो है शुरू किया गया था। और इस जो है 950 बीसी में जो है यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ई हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्षोभ मंडल के बारे में निम्न में कौन सा कथन सत्य है? तो चलिए देख लेते हैं। बोला है कि यह वायुमंडल का सबसे ऊपरी परत है। ये तो बात बिल्कुल गलत है, ये तो वायुमंडल का सबसे निचली परत है क्षोभ मंडल। यहाँ पर बोला है कि इस परत का तापमान ऊंचाई के साथ बढ़ता है, ये भी बात गलत है। इसकी औसतन ऊंचाई तेरह किलोमीटर है, ये बात जो है बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि अलकनंदा नदी भारत में भागीरथी नदी में कहाँ मिलती है? तो देखिए देवप्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी नदी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में कौन सी नदी घाटी कोयले के भंडारों से समृद्ध है? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। दामोदर नदी घाटी, सोन नदी घाटी और महानदी घाटी। ये तीनों जो नदी है, ये तीनों जो नदी है इसमें जो है कोयले का भंडार जो है समृद्ध है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि डैश चट्टान या धातु के बड़े टुकड़े हैं जो ज़्यादातर मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करते हुए पाए जाते हैं। तो देखिए ऐसे जो है टुकड़े को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। कभी-कभी क्वेश्चन यह भी पूछ देता है कि क्षुद्र ग्रह किन यहाँ पर किन दो ग्रहों के बीच में रहते हैं, तो ये ज़्यादातर मंगल और बृहस्पति के बीच में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्वतीय चोटी सही सुमेलित नहीं है। अब देखिए यहाँ पर देख लेते हैं। बोला है कि अबोर झारखंड, दूनागिरी उत्तराखंड, तो दूनागिरी जो है ये उत्तराखंड में है, ये तो सही है। मिकिर असम, मिकिर भी जो है असम में है, ये भी सही है। लेकिन अबोर जो है ये झारखंड में नहीं है, ये जो है आपके अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला गया है यहाँ पर कि भारत की क्षेत्रीय सीमा तट से कितने समुद्र मील किलोमीटर तक समुद्र की ओर फैली हुई है? तो ये फैली हुई है आपके 12 समुद्र मील, यानी कि लगभग 21.9 किलोमीटर। ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, बोला है कि भारत में आने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात भारत के किस भाग से प्रवेश करता है? तो देखिए, जो भारत में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात आता है ये उत्तर पश्चिम के भाग से जो है भारत में प्रवेश करता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है कि निम्न निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना है? तो देखिए, भारत की जो सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना अभी जो बनाई जा रही है वह बनाई जा रही है आपके मध्य प्रदेश में। कहाँ? मध्य प्रदेश के खंडवा जिला में अंकलेश्वर डैम पर। ठीक है, अंकलेश्वर पर ये जो है 600 मेगावाट का जो है सौर ऊर्जा बनाया जा रहा है, जो भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा होगी। नेक्स्ट यहाँ पर बात किया जाए तो बोला गया है यहाँ पर, तो इसका आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नदी के अपरदन कार्य से बनी स्थलाकृति है। तो नदी के अपरदन से देखिए क्या बनता है, गर्ज बनता है। और गर्ज कैसा होता है, ये भी आकार का होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि निम्नलिखित में से क्या संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। देखिए, ग्यारहवीं अनुसूची जो पंचायती व्यवस्था से जो है संबंधित है, इसमें जो है आपको क्या शामिल नहीं है। तो देखिए, पुस्तकालय शामिल है, ईंधन और चारा शामिल है, लेकिन यहाँ पर जो है आपका ग्रामीण खेल है, ग्रामीण जो खेल है ये शामिल नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने कहा मैं तो एक भारतीय नगारा हूँ जिसके कार्य सोते हुए को जगाना है ताकि वे अपने मातृभूमि के लिए जगे और कार्यरत हो सके। तो ये जो कथन है ये कथन एनी बेसेंट की है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया निम्नांकित में से किसके समान है। तो भारत के जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है उनके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया जो है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनियम बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है। तो देखिए, निम्नलिखित में कौन सी एक संसदीय समिति जो कार्यपालिका को, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा अधीनस्थ विधान पर समिति, यानी कि ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। तो देखिए, प्रथम जो स्पीकर थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया तो ये थे जीबी मौलंकर, ऑप्शन बी हो जाएगा।
ने, नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि भारत के संसद में होते हैं, तो भारत के संसद में राष्ट्रपति भी होते हैं, राज्यसभा भी होता है और लोकसभा भी होता है, यानी कि आपका हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि बोला है कि राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किसके सुझाव पर हटाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व संसद के दोनों सदनों के सहमति से जो है हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है। तो देखिए ये आपका सुनिश्चित करती है अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व को, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में न्यायिक पुनरीक्षण का अर्थ है। तो देखिए भारत में जो न्यायिक न्यायिक पुनरीक्षण का जो यहाँ पर अर्थ होता है वह होता है विधियों और कार्यपालिकों आदेशों की संवैधानिकता के विषय में प्रख्यान करने का न्यायपालिका का अधिकार, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिव्यक्ति दक्षिण एशिया में सामान्यतः क्या शामिल है? तो देखिए जो दक्षिण एशिया में जो देश आते हैं उसमें आपका बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका आता है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि भारत में न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? तो भारत में न्यायिक प्रणाली जो है ये संविधान पर आधारित है, नियमित कानून का उचित प्रक्रिया पर आधारित है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य ने अप्रैल से सितंबर 2022 के दौरान उच्चतम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यहाँ पर इक्विटी के रूप में प्राप्त किया? तो ये प्राप्त किया है आपका कर्नाटक, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कौन सी अर्थव्यवस्था के असंगठित क्षेत्र की विशेषता नहीं है? तो देखिए इसमें जो है अर्थव्यवस्था के असंगठित क्षेत्र की जो विशेषता नहीं है वह है आपका रोजगार सुरक्षित होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रीय आय की गणना होती है। तो भारत के जो राष्ट्रीय आय की गणना होती है वह राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात किया जाए, बोला है कि आर्थिक नियोजन एक विषय है। तो देखिए आर्थिक नियोजन जो है ये समवर्ती सूची में आता है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि गरीबी रेखा को निर्धारित करने के लिए कौन सा संगठन सर्वेक्षण करता है? तो गरीबी रेखा को निर्धारित करने के लिए यहाँ पर एन एस एस ओ यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, यही संगठन जो है यहाँ पर सर्वेक्षण करता है। नेक्स्ट है कि क्योटो क्योटो प्रोटोकॉल का अनुमोदन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था आपका कोप थ्री में, यानी कि क्योटो जो जापान में हुआ था वहीं से जो है लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर बोला गया है कि आर्थिक गतिविधि को डैश के आधार पर प्राथमिक, माध्यमिक तथा तृतीयक तीनों क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। तो ये किया जाता है आपके आर्थिक गतिविधि की प्रकृति पर, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि आभासी और सीधी छवि के लिए दर्पण का आवर्धन क्या होना चाहिए? तो देखिए इसमें जो है आपका आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनाना है, तो इसके लिए आपको बताना है कि आवर्धित यहाँ पर क्या होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, धनात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर बोला है कि किसी ध्वनि का पिच निर्भर करता है। तो किसी जो ध्वनि होता है उसका जो निर्भर करता है वो आयाम और आवृत्ति पर, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि सही कथन चुनिए। तो यहाँ पर ऑप्शन ए देखिएगा तो बोला है कि ध्रुवों पर नमन कोण 90 डिग्री एवं विषुवत रेखा पर शून्य होता है। तो ये यहाँ पर बात जो है सही है, ध्रुव पर जो है नमन कोण 90 डिग्री का होता है और यहाँ पर विषुवत रेखा पर शून्य होता है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि सही कथन को चुनिए। आपको ऑप्शन ए है भार सदिश राशि है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर है कि वस्तु का अंतर्ग्रहीय अंतरिक्ष में महत्व होता है, ये गलत है। वस्तु के ऊपर जाने पर भार बढ़ता है, ये भी गलत है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है कि पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है। तो पोलियो का जो वायरस है वह शरीर में दूषित भोजन के जरिए जो है प्रवेश करता है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि मरकरी का महत्व महत्वपूर्ण अयस्क है। तो देखिए मरकरी का इसमें तीनों में से कोई नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ई हो जाएगा। मरकरी का जो अयस्क है वह होता है सिनेबार। क्या होता है? सिनेबार होता है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि दैनिक जीवन में प्रयुक्त मोमबत्तियों में होता है। तो दैनिक जीवन में जो हम मोमबत्ती को उपयोग करते हैं उसमें उच्च संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि एक सेब के भूमि पर गिरने पर होने वाले ऊर्जा स्थानांतरण का सही अनुक्रम है। तो देखिए जब एक सेब भूमि पर गिरता है तो ऊर्जा स्थानांतरण का जो इसमें सही जो आपका क्रम है वह है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, वायु में ऊष्मीय ऊर्जा, भूमि और सेब में ऊष्मीय ऊर्जा और उसके बाद ध्वनि ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कि एक बल की क्रिया एवं तत्संगत प्रतिक्रिया होती है। तो देखिए ये कब होती है? जब दो अलग अलग वस्तुओं पर विपरीत दिशा में बल लगता है।
यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि निकट दृष्टि दोष के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो बोला है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में कि इसमें जो है लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, ये बात सही है। निकट दृष्टि दोष में जो है लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, फोकस दूरी बढ़ जाती है, ये जो है गलत है। फोकस दूरी जो है यहाँ पर कम हो जाती है। और वही बात किया जाए इसमें लेंस की क्षमता बढ़ जाता है, तो ये भी बात सही है। इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक और दो यानी कि ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उदासीनीकरण क्रिया में क्या बनता है। तो देखिए जब उदासीनीकरण क्रिया होता है तो उसमें लवण और जल बनता है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि एस्पिरिन, डाइजेपम, क्लोरोफॉर्म, मर्क्यूरोक्रोम में से शामक कौन है। तो देखिए इसमें जो है आपको शामक देखने को मिलेगा वो आपको है डाइजेपम, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया है कि चिकनाई और तेल, चिकनाई और तेल के दागयुक्त मैले मैले वस्त्र पानी में अपमार्जक मिलाकर साफ किया जाते हैं, दाग धब्बे का अपचयन होता है क्योंकि अपमार्जक। देखिए अपमार्जक क्या करता है कि पानी और तेल के मध्य पृष्ठीय तनाव की प्रबलता से कम करता है, ठीक है, तभी जो है जो दाग होते हैं, दागयुक्त जो वस्त्र होते हैं, उससे जो है जितना भी मैला होता है उसमें का निकल जाता है, यानी कि आपका वस्त्र जो है साफ हो जाता है। नेक्स्ट है कि ईका सिलिकॉन को डैश के रूप में जाना जाता है। तो देखिए ईका सिलिकॉन को यहाँ पर जर्मेनियम के रूप में जाना जाता है, जर्मेनियम के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर तो ऑप्शन में नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिविटी की परिघटना की खोज किसने की। तो रेडियो एक्टिविटी की जो घटना है इसका खोज यहाँ पर हेनरी बेकुलर ने की, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन और हीलियम को डैश में रखा गया है। तो हाइड्रोजन और हीलियम को जो है पहले आवर्त में रखा गया है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धातु का परमाणु जब आयन में परिवर्तित होता है, यानी कि धातु जब इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो क्या होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा यह इलेक्ट्रॉन दान करता है और ऑक्सीकरण हो जाता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दलहन पौधे की जड़ों की गांठों में पाए जाने वाले बैक्टीरिया किसका निर्माण करता है। तो दलहन पौधे में जो उनके जड़ों में बैक्टीरिया पाया जाता है वह नाइट्रोजन से नाइट्रेट का निर्माण करता है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। विश्व भर में सबसे अधिक प्रजाति की संख्या किसकी है। तो देखिए विश्व भर में सबसे अधिक प्रजाति की संख्या कवकों की है, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि ग्लाइकोलाइसिस का संबंध है।
तो देखिए ग्लाइकोलाइसिस का संबंध जो होता है वह केवल यहाँ पर श्वसन से होता है। किससे होता है? श्वसन से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव में हिंस बंडल नामक संरचना किस अंग में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका हृदय में, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि निम्न में कौन सा कथन का कथन का चयन, सही कथन का चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ पर स्कैंडियम सबसे हल्की धातु है, ये गलत है। लिथियम जो है सबसे हल्की धातु है। यहाँ पर बोला गया है कि कुछ मुद्रा धातु है, ये जो है धातु आपके मुद्रा धातु नहीं है। यहाँ पर है हीलियम में आयनीकरण की क्षमता, हीलियम में आयनीकरण की क्षमता जो है अधिक होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। याद कर कर रखिएगा कि हीलियम आयनीकरण क्षमता अधिक होती है। नेक्स्ट है कि प्रोटीन संश्लेषण में निम्नलिखित में किसकी भूमिका होती है? तो देखिए प्रोटीन के संश्लेषण में डीएनए, आरएनए और राइबोसोम, इन तीनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात किया जाए तो बोला है कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर है कि यूरिया यकृत में उत्पन्न होता है, ये जो है बात बिल्कुल सही है, यूरिया जो है यकृत से उत्पन्न होता है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस हार्मोन का बंद होना तुरंत मानसिक चक्र का कारण होता है? तो ये आपका हो जाएगा प्रोजेस्टॉन, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। तो देखिए इसके बाद जो है आपको 110 के बाद करेंट अफेयर्स और रीजनिंग के कुछ प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।